हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel QFA Tv में। हाजिर हूं एक नए वीडियो में नई Job Vacancy के साथ। आज आप इस वीडियो में जानेंगे टाटा मोटर्स कंपनी की Vacancy के बारे में। टाटा मोटर्स जो कि गुजरात के अहमदाबाद के Sanand GIDC में टाटा मोटर्स का जो नैनो प्लांट है, इसी कंपनी में Vacancy आई है, यहीं पे Vacancy है। तो यहाँ पे मेल कैंडिडेट के लिए Vacancy है। तो अगर आप मेल हैं तो आपको इस कंपनी में जॉब मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में, बिना कोई फीस के, बिना कोई चार्ज के। यहाँ पे ऑफलाइन सारा प्रोसेस है, ऑफलाइन ही आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और डायरेक्ट आपकी ज्वाइनिंग करा दी जाती है। यहाँ पे आपसे किसी प्रकार का कोई भी एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा। यहाँ पे ज्वाइनिंग प्रोसेस काफ़ी आसान है। तो आज आप इस वीडियो में पूरी इन्फॉर्मेशन आप जान पाएंगे कैसे आपको इस कंपनी में जॉब मिलेगा, जॉब लेने के लिए आपके पास क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होनी चाहिए, क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है और आपको Salary कितना मिलेगा, कितने घंटे ड्यूटी करने पड़ेंगे और सबसे मेन किस डेट को आपका इंटरव्यू होगा। और वीडियो के लास्ट में मैं आपको कॉन्टैक्ट नंबर भी दे दूंगा, तो डायरेक्ट आप उनसे बात भी कर सकते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिए, स्टेप बाय स्टेप आपको सारी इन्फॉर्मेशन बता दूंगा। तो सबसे पहले आप जान लीजिए कि अगर आप टाटा मोटर्स जो कि अहमदाबाद के Sanand GIDC में नैनो प्लांट है, अगर आप इस कंपनी में जॉब करना चाहते हैं तो यहाँ पे सिर्फ Vacancy मेल कैंडिडेट के लिए, यहाँ पे फीमेल के लिए नहीं है। और एज क्राइटेरिया जो रखा गया है इस कंपनी में जॉब लेने के लिए वो है 18 साल से 35 साल के बीच आपका एज होना चाहिए। एग्जैक्ट 18 से ज़्यादा होना चाहिए और 35 साल से कम होना चाहिए। 35 साल से ज़्यादा होगा तो आपकी ज्वाइनिंग नहीं हो पाएगी, आप इंटरव्यू के लिए नहीं आइएगा क्योंकि आपकी ज्वाइनिंग हो ही नहीं पाएगी। तो आप 35 साल से अगर आपका एज कम है तो आप ज़रूर आइएगा, आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। और आप इस कंपनी के जॉब के बारे में आप जान लीजिए, इस कंपनी में 8 घंटे ड्यूटी होती है, प्लस में ओवर टाइम भी करवाया जाता है, लेकिन आपको पर डे ओवर टाइम नहीं मिलेगा। यहाँ पे जब ज़रूरत पड़ती है तब ओवर टाइम के लिए रोका जाता है। तो आप ज्वाइनिंग से पहले ही सारी बातें आप जान लीजिए। यहाँ पे इस कंपनी में जो Vacancy आई है वो है weld shop, press shop, TCF और पावर ट्रेन। आप इस शॉप के बारे में आप डिटेल्स में जान लीजिए कि पावर ट्रेन में इंजन बनता है, जो टाटा मोटर्स का जो कार है उसमें जो इंजन लगता है उसकी सारा प्रोसेस, सारा असेंबली पावर ट्रेन में किया जाता है। और टीसीएफ में कार का जितना भी पार्ट होता है वो सारे असेंबल किए जाते हैं। आप कह सकते हैं कि assemble shop TC TCF shop है। और वेल्ड शॉप, जैसा कि नाम ही इसका वेल्ड है, तो इसमें वेल्डिंग होता है, पार्ट्स को वेल्ड किया जाता है। और प्रेस शॉप में सीट मेटल को प्रेस के ज़रिए यानी कर दबा करके उसको एक शेप दिया जाता है। तो इन्हीं चारों शॉप में Vacancy. ये तो हो गई काम के बारे में और जहाँ पे आपको जॉब करना है उसके बारे में। अब आप जान लीजिए कि अगर आप टाटा मोटर्स में जॉब करते हैं तो आपको Salary कितना मिलेगा। तो इस कंपनी में जो आपका टोटल Salary मिलने वाला है वो है पंद्रह हज़ार तीन सौ बाईस रुपये। ये आपका CTC होता है, जो कि किसी महीने अगर Attendence Reward जो कि होता है, कभी पैंतालीस सौ रुपये आपको Attendence Reward दिया जाता है और कभी चार हज़ार रुपये Attendence Reward दिया जाता है। जिस महीने में आपका पैंतालीस सौ रुपये Attendence Reward होगा उस महीने में आपकी Salary पंद्रह हज़ार आठ सौ बाईस रुपये हो जाएगा।
और जिस महीने में आपका चार हज़ार Attendence Reward होता है उस महीने में आपको पंद्रह हज़ार तीन सौ बाईस रुपये आपका CTC ये होगा। इसमें कुछ डिडक्शन होते हैं जिसमें से Canteen का, बस का, PF, ESI का डिडक्शन आपका होता है आपके सैलरी से ही। आपको In Hand सारे डिडक्शन के बाद जो In Hand आपका जो सैलरी इस कंपनी में मिलेगा वो है तेरह हज़ार चार सौ रुपये, जिस महीने आपका पंद्रह हज़ार तीन सौ बाईस रुपये CTC होगा। ये हो गई सैलरी की बात। अब आप जान लीजिए इस कंपनी में जॉब लेने के लिए क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है। तो अगर आप Tata Motors private limited company में जॉब करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है वो है दसवीं पास आपका होना चाहिए, प्लस में ITI भी यहाँ कंपलसरी है। तो अगर आप दसवीं पास हैं और ITI भी आपने किया है किसी भी टेक्निकल ट्रेड से, यहाँ पे किसी भी ट्रेड ट्रेड को यहाँ सेपरेट नहीं किया जा रहा है, आपने ITI किया है तो बस ITI किसी भी ट्रेड से किए हो आप ज़रूर आइएगा, आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। साथ में एक चीज़ और आपको लेकर के आना है कि किसी भी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, जो ऑटोमोबाइल यानी ऑटो इंडस्ट्री से रिलेटेड कंपनी हो, उसका मिनिमम सिक्स मंथ का आपका Experiance होना चाहिए। अगर आपके पास Experiance सर्टिफिकेट नहीं है तो मिनिमम कम से कम आप सैलरी स्लिप ही लेके आ जाइएगा, फिर भी आपकी ज्वाइनिंग करा दी जाएगी। तो क्वालिफिकेशन में बस इतना ही है, दसवीं पास प्लस में ITI और प्लस में आपके पास मिनिमम सिक्स मंथ का Experiance होना चाहिए, या फिर एक साल का Experiance हो तब भी अच्छा है। अगर ये नहीं है तो आपका कम से कम सैलरी स्लिप छः महीने का लेके आ जाइएगा। अब आप इंटरव्यू का एड्रेस जान लीजिए। जो ये कंपनी में जो इंटरव्यू होता है वो टाटा मोटर्स के प्लांट के गेट पे नहीं होता है। टाटा मोटर्स के प्लांट के गेट पे तब होता है जब वो कंपनी बेस पे ज्वाइनिंग होती है। ये क्योंकि सुखमा कॉन्ट्रैक्ट की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है, तो इसका जो इंटरव्यू होगा वो है Muni Kripa Sarvshdhi Farm opposite Muni Ashram. ये इंटरव्यू का एड्रेस है, आपको यहीं पे आना पड़ेगा। स्क्रीन पे जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, Muni Kripa Sarvshdhi Farm opposite Muni Ashram, Sanand Ahmedabad. ये जो है सानंद से बहुत ही नज़दीक पड़ता है, आप ऑटो से आसानी से इस एड्रेस पर आप पहुंच सकते हैं। काफ़ी पॉपुलर है क्योंकि हमेशा वैकेंसीज़ के लिए लोग आते रहते हैं। तो सानंद आप पहुंच करके ऑटो वाले को कहिएगा मुझे Muni Ashram जाना है, तो आपको वो आसानी से पहुंचा देगा। अब आप जान लीजिए आपको आना कब है। तो यहाँ इस कंपनी में जो इंटरव्यू होने जा रहा है वो है अट्ठाईस चार दो हज़ार इक्कीस को सुबह आठ बजे से इंटरव्यू शुरू हो जाएगा। तो आपको 28 अप्रैल 2021 को अपने सभी डॉक्यूमेंट्स को लेकर, जो कि आप एक बार सुन लीजिए, दस का मार्कशीट आपको लेकर आना है, Original और Xerox दोनों ला, लाना है। बैंक का पासबुक Xerox आप ज़रूर लेकर आइएगा, इसी में आपकी सैलरी दी जाएगी। अगर आपके पास Pan Card है तो आप Pan Card लेके आइएगा, अगर Aadhar Card है तो Aadhar Card लेके आइएगा। और एक बात आप ध्यान रखिएगा, Aadhar Card का यहाँ तीन कलर Xerox ज़रूरत पड़ता है, तो आप तीन Aadhar Card का तीन कलर Xerox आप लेके आइएगा। आपको दस पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो भी लेके आना है।
तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स को लेकर के आप Muni Krupa Sarvshdhi Farm आप आ जाइए, वहीं पे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर उसके बाद आपका डायरेक्ट ज्वाइनिंग करा दी जाएगी बिना किसी फीस के, बिना किसी पैसे के। यहाँ पे फ्री में ज्वाइनिंग होता है, तो आप निश्चित रहिए। अगर जॉब से रिलेटेड आपका कोई सवाल है, कोई क्वेश्चन है, आप कुछ जानना चाहते हैं तो स्क्रीन पे कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, स्मृति रंजन सर का, दिलीप सर का, लक्ष्मण सर, यहाँ पे बहुत सारे, ये सभी सुखमा कॉन्ट्रैक्ट के सुपरवाइज़र हैं। आप इनमें से किसी भी नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में नए Job Vacancy के साथ। धन्यवाद।